प्रिय विद्यार्थियों, हम देख रहे हैं माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर द्वारा माध्यमिक परीक्षा 2022-23 के लिए मॉडल पेपर वन जो जारी किया गया है, इसका सॉल्यूशन हिंदी अनिवार्य का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके बाद में दूसरा मॉडल पेपर भी जारी किया जाएगा और ये पैटर्न रहेगा आपका जो अभी आप पैटर्न देख रहे हैं। यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे हल्की एवं रंगीन चीज किसे कहा गया है? तो आंसर हो जाएगा हमारा पतंग। पतंग चैप्टर से जो है ये क्वेश्चन लिया गया है। अगला जो क्वेश्चन है उसकी बात करें, कविता के बहाने किस काव्य संग्रह से ली गई कविता है? तो ये किस कवि कहाँ से ली गई कविता है? तो इन दिनों से ली गई है, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम भक्ति पर आधारित तुलसीदास की सर्वश्रेष्ठ रचना कौन सी है? तो रामचरितमानस जो है उनकी सर्वश्रेष्ठ रचना है। इसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन है इसमें इसमें पूछा गया है फिराक गोरखपुरी का मूल नाम क्या था? तो फिराक गोरखपुरी को रघुपति सहाय फिराक कहा जाता था। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है इसमें पूछा गया है कवि उमा शंकर जोशी का संबंध किस साहित्य से है? तो आंसर आ जाएगा गुजराती साहित्य। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना के लिए मिला था? तो आंसर आ जाएगा यामा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखक के अनुसार भगत जी क्या बेचते थे? तो लेखक के अनुसार भगत जी जो है चूरन बेचते थे। अगला जो क्वेश्चन है, धर्मवीर भारती का उपन्यास निम्न में से कौन सा है? तो गुनाहों का देवता जो है धर्मवीर भारती द्वारा लिखित रचित है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, लुट्टन पहलवान ने कुश्ती के लिए किस पहलवान को चुनौती दी? तो चांद सिंह को चुनौती दी थी। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कवि कविता संग्रह विष्णु खरे का है? तो विष्णु खरे द्वारा कविता जो लिखी गई है वो खुद अपनी आंख से, सौ ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। तो ये थे आपके एमसीक्यू क्वेश्चंस। अब आते हैं हम एक वर्ड और एक वाक्य में जो उत्तर लिखने हैं उनके ऊपर। प्रातःकालीन आकाश की तुलना किससे की गई है? तो नीले शंख से की गई है। इसके बाद में कवि जीवन के हर सुख दुख को किस कारण स्वीकार करता है? क्योंकि यह सब उसकी प्रियतमा को प्यारा है, इसलिए वो है सभी हर दुख, हर सुख दुख को जो है स्वीकार करता है, ठीक है। इसके बाद जो है साफिया के भाई कहाँ रहते थे? तो वे लाहौर में रहते थे। उसके बाद में है भारत में प्रतिवर्ष 14 अप्रैल को कौन सी जयंती मनाई जाती है? तो अंबेडकर जयंती मनाई जाती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, सिल्वर वेडिंग कहानी में यशोधर बाबू के आदर्श कौन थे? तो किशन दा जो है उनके आदर्श माने जाते हैं। इसके बाद में जूड जूझ जूझ है ये, झूठ नहीं है, जूझ पाठ के आधार पर लेखक किस अध्यापक से सर्वाधिक प्रभावित हुए हैं? तो अध्यापक सौदलेगर जो है उनसे ज़्यादा प्रभावित हुए थे। उसके बाद में मोहनजोदाड़ो शहर वर्तमान में कहाँ स्थित है? तो यह वर्तमान में पाकिस्तान में स्थित है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदाड़ो सभ्यता में पत्थर व तांबा कहाँ से प्राप्त होता था? तो पत्थर तो सिंध से प्राप्त होता और तांबा राजस्थान से प्राप्त होता था। इसके बाद में लेखिका ने एन फ्रैंक लेखिका एन फ्रैंक ने अपनी डायरी किस दिनांक से लिखनी प्रारंभ की? तो 12 जून 1942 से उसने लिखना प्रारंभ किया था। लेखिका एन फ्रैंक किसको जन्मदात बहादुर मानती है? तो वो एन चर्चिल को जो है जन्मजात बहादुर मानती है। अगला जो खंड है दूसरा, इस खंड में जो है एक आपको अपठित गद्यांश दिया गया है। इसको पढ़ने के बाद में जो है आप प्रश्नों के उत्तर देने हैं। आप ये गद्यांश देख सकते हैं, आपके सामने ये गद्यांश है, इसको गद्यांश को एक बार जरूर पढ़ लें। और इसके बाद में जो है आधुनिक युग किसके नाम से जाना जाता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। इसके बाद में विज्ञान से मनुष्य को भय क्यों लगने लगा है, आधुनिक शब्द में मूल शब्द का प्रत्यय आपको जो है बताना है। इसके बाद में गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक जो है आपको लिखना है। तो ये प्रश्न है जो आपके गद्यांश आधारित हैं, आप गद्यांश से देख करके आसानी से लिख सकते हैं। इसके बाद एक पद्यांश दिया हुआ है, इस पद्यांश से आधारित प्रश्नों के उत्तर देने हैं आपको। तो पद्यांश जो है यहाँ से लेकर के यहाँ तक है। और इसके बाद में जो पहला प्रश्न इस, इससे बनाया गया है वो है कौन सी उमंगे असहाय जल रही हैं, पहला प्रश्न इसमें से। दूसरा प्रश्न है लाशें किसकी निकल रही हैं, तीसरा प्रश्न इसमें पूछा गया है यानी अठारहवां प्रश्न पूछा गया है श्रमिक लोग रातें कैसे गुजारते हैं, और उन्नीसवां प्रश्न पूछा गया है वसुंधरा सबसे क्या तात्पर्य है। इसके बाद जो नेक्स्ट खंड थ्री जो है उसकी बात करें तो खंड थ्री में जो है इसमें आपका पठित गद्यांश को पढ़ना है जो आपके बुक से है, और इसके बाद में इसके प्रश्नों के उत्तर देने हैं। इसमें जो पहला प्रश्न है इसमें पूछा गया है आपसे या फिर बताया गया है कि शेर के बच्चे नाम से प्रसिद्ध पहलवान का क्या नाम था। इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन चांद सिंह के गुरु का क्या नाम था। नेक्स्ट है गद्यांश में आए देशी पहलवान से क्या अभिप्राय है। नेक्स्ट जो है शेर के बच्चे की उपाधि उसे कैसे प्राप्त हुई। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, तो खंड थ्री जो है इसमें आपका फिर पद्यांश दिया हुआ है, पहले गद्यांश था आपका पद्यांश है, ठीक है ना, ये पद्यांश है गद्यांश है, आप देख लीजिए। ये अभी आपका गद्यांश है बीसवां भी और इक्कीसवां भी आप, इक्कीसवां आपका पद्यांश है, यानी कि ये कविता है। तो ये कविता जो आपको दे रखी है, इस कविता को पढ़ने के बाद में यहाँ पे दिए गए प्रश्नों में से आपको सभी के उत्तर देने हैं। तो यहाँ पे भाई के बिना जीवन की तुलना किससे की गई है, और अगला है राम किसकी तुलना में अपने भाई को अधिक महत्व दे रहे हैं, और अगला क्वेश्चन है राम को लक्ष्मण के बिना अयोध्या जाने में क्या सहना पड़ेगा। उसके बाद में नेक्स्ट जो है राम द्वारा किसकी हानि सहन कर पाना कठिन हो रहा है, और अगला है नारी हानि विशेष क्षति नाही पंक्ति में कौन सा भाव व्यक्त हुआ है, ये आपको भाव इसका बताना है। इसके बाद जो है आपका खंड नंबर चार, खंड नंबर चार में दिए गए शब्दों के अर्थ लिखने हैं, जिसमें एलिजिबल, एलिजिबल का मतलब होता है पात्र, और उसके बाद में एक्शन, एक्शन का मतलब होता है कार्रवाई, उसके बाद में बैलोट, बैलोट का मतलब है मत, मतपत्र, और उसके बाद में लीगल मतलब कानूनी। तो ये चार शब्द जो है आपको पूछे गए हैं। इसके बाद में दिए गए कवि या कविता, कवि या लेखक का परिचय जो है आपको देना है, कोई भी एक जो है आपको देना है, हरिवंश राय बच्चन के बारे में या महादेवी वर्मा या सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। इसके बाद में अगर आपको इनके सभी के सॉल्यूशन चाहिए तो मैक्सिमम कमेंट करिए, इसके पूरे सॉल्यूशन जो अभी हमने आपको छोटे प्रश्नों के उत्तर बताए हैं, आप बड़े प्रश्नों के उत्तर भी दे देंगे। अपने प्रधानाचार्य को जो है अंग्रेजी की रिक्त कक्षा लगवाने हेतु प्रार्थना पत्र जो है आपको लिखना है। फीस के लिए सात सौ पचास रुपये मंगवाने हेतु पिता को पत्र लिखना है। अभी आवेदन प्रतिवेदन इसमें नहीं दिया गया है, हालांकि इस मॉडल पेपर का जो है आपको चित्त बताया गया है कि इस तरह का पैटर्न रहेगा, और अभी आप जो है इस तरह के पैटर्न को तैयार रहे कि इस तरह का पैटर्न आएगा। साथ ही साथ जब दूसरा मॉडल पेपर आएगा तो ये बेसिक मॉडल पेपर है, अगला जो मॉडल पेपर आएगा वो आपको इससे हार्ड देखने को मिलेगा।
दिए गए विषयों में से एक पर निबंध लिखना है, प्लास्टिक की थैली पर्यावरण की दुश्मन, हमारा राष्ट्रीय पर्व और कंप्यूटर का महत्व। और दिए गए विषयों में एक पर प्रतिवेदन लिखना है जिसमें वार्षिक महोत्सव है, गणतंत्र दिवस है और आपका बाल दिवस है। इसके बाद में आपका जो है पांचवा खंड आता है जिसमें आपका कविता बादलों को किस रूप में देखता, कवि जो है बादलों को किस रूप में देखता है, सत्ताईसवां प्रश्न पूछा गया। इसी में अथवा पूछ, अथवा में पूछा गया है बालक द्वारा चाँद मांगने की जिद पर माँ क्या करती है। इसके बाद में अट्ठाईसवां क्वेश्चन पूछा गया है परचेजिंग पावर से आप क्या समझते हैं, इसको स्पष्ट करना है। अथवा में पूछा गया है बचपन की घटनाओं के पचास वर्ष बाद लेखक क्या विचार कर रहा है। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, जूझ कहानी के नायक की चारित्रिक विशेषताएँ क्या है वो आपको बतानी है। इसके अथवा में पार्ट दिया गया आपसे, लेखक मोहनजोदड़ो सभ्यता को जल संस्कृति क्यों कह रहा, कह रहा है या कहा है। इसके बाद में है आपका तीसरा और अंतिम प्रश्न जिसमें पूछा गया आपने, लेखक ने कैमरे में बंद अपाहिज करुणा के मुखौटे में छिपी क्रूरता की कविता है, इसको स्पष्ट कीजिए। अथवा में आपको देना है जवाब, द्विवेदी द्विवेदी जी ने शिरीष के माध्यम से कोलाहल व संघर्ष से भरी जीवन स्थितियों में अविचल रहकर जीजू विशु जीजी विशु बने रहने की सीख दी है। ये कैसे दिया है ये आपको बताना है। तो इनका सभी का आंसर्स अगर आप चाहते हैं फुल फुल सोल्यूशन तो उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दें और बाकी अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें। इस टाइप का आपका पैटर्न रहेगा, जो पैटर्न आप देख रहे हैं आपका मॉडल पेपर नंबर वन है। इसके बाद मॉडल पेपर नंबर जो टू आएगा उसको हम सॉल्व कराएँगे और वो जो है इस मॉडल पेपर से ज़्यादा हार्ड होगा, ठीक है, उसका लेवल हार्ड होगा। मॉडल पेपर इस तरह से रिलीज किए जा रहे हैं। इस बार जो है आपका पूरा का पूरा पैटर्न चेंज हो चुका है, हंड्रेड परसेंट सिलेबस आएगा, आपको अच्छी तरह से पता है। हंड्रेड परसेंट सिलेबस के हिसाब से आपका जो है तैयारी करना होगा। तो आशा करता हूँ इस वीडियो को आपने शेयर कर दिया होगा और इस चैनल पर बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much once again.